मध्य प्रदेश में नीमच शहर की कृषि उपज मंडी में प्याज के भाव ने किसानों को खून के आंसू रुला दिया है। तीन रुपए से लेकर बारह रुपए तक के भाव वर्तमान में प्याज के आ रहे हैं। किसानों का कहना है कि सरकार एक और हमारी आय दुगना करने का वादा कर रही है, लेकिन हकीकत देखा जाए तो हमें लागत भी नहीं मिल पा रही है। मंडी में प्याज की आवक कम है। किसानों का कहना है कि जो भाव मिल रहे हैं, ऐसे में मंडी में प्याज लाने का कोई मतलब नहीं निकलता, भाड़ा भी नहीं निकल पा रहा है। व्यापारी कह रहे हैं कि इस बार प्याज का उत्पादन ज्यादा हुआ है और डिमांड कम है, इस कारण भाव नहीं मिल पा रहा है। गौरतलब है कि मंडी में किसान जिस भाव में प्याज बेच रहे हैं, उसकी तुलना में खुदरा में आम आदमी को प्याज बहुत महंगा खरीदना पड़ रहा है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि जब मंडी में प्याज इतने कम भाव में खरीदा जा रहा है तो फिर खुदरा बाजार में प्याज का भाव इतना ऊंचा क्यों? सवाल ये भी है कि जब फसल किसान के पास होती है तो भाव गड्ढे में चला जाता है और ज्यों ही यह फसल व्यापारी के गोदाम या कोल्ड स्टोरेज में पहुंच जाती है, इसका भाव आम आदमी को खून के आंसू रुलाने लगता है। अब इसमें सवाल यह उठता है कि मुनाफा जो उपभोक्ता की जेब से निकलता है, वो उसके वास्तविक हकदार किसान तक नहीं पहुंचता। इसीलिए यह देखने में आता है कि एक किसान जो 50 साल से लहसुन और प्याज उपजा रहा है, उसकी आर्थिक स्थिति कभी बेहतर नहीं हुई। लेकिन एक व्यापारी जिसे इसका धंधा करते हुए मात्र पाँच साल हुए, वो करोड़पति हो जाता है। यानी यह साफ है, मेहनत किसान करता है और चांदी व्यापारी काटता है, जबकि इसका वास्तविक हकदार वो किसान है जो रात और दिन खेत में पसीना बहाकर फसल उपजाता है। फिलहाल सरकार इन किसानों की बेहतरी के लिए आज तक कोई ठोस कदम नहीं उठा पाई, जैसा कि हाल ही में यह मांग उठती रही है कि सरकार उपज के समर्थन मूल्य तय कर दे। लेकिन इस अंतरिम बजट में भी केंद्र सरकार ने MSP पर कोई निर्णय नहीं लिया। यदि देश में सभी फसलों का समर्थन मूल्य तय हो जाए तो फिर मुनाफाखोरी और कालाबाजारी पर रोक लग सकती है, लेकिन ऐसा निकट भविष्य में होता नहीं दिखता और अन्नदाता यही खून के आंसू रोता दिखेगा। Bureau report, Market Times TV.